हम चीज़ों को ना इस प्रकार से नहीं देखते जैसे वो चीज़ें हैं, बट ना हम क्या हैं उसके बेस पे हम विभिन्न चीज़ों को देखते हैं। कंफ्यूज हो गए ये कोट सुन के? अनाइस निन का ये कोट है। मैं आपको एग्जाम्पल की सहायता से बताता हूँ। देखो, डेली बेसिस पे हम ना इतने इतने इश्यूज डिस्कस करते हैं। जैसे कई बार सब्सिडी का इशू डिस्कस किया कि सब्सिडी देनी चाहिए, नहीं देनी चाहिए, फ्रीबीज देनी चाहिए, नहीं देनी चाहिए। तो बहुत बार ऐसा होता है हम सबके व्यूज ना अलग-अलग होते हैं उन इश्यूज पे। क्यों अलग-अलग होते हैं? क्योंकि देखो हम सब की ना पास्ट एक्सपीरियंस अलग हैं, हम सब की बिलीफ्स अलग-अलग हैं, हम सब की सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस अलग-अलग हैं। तो अगर देखो कोई स्टूडेंट ऐसा है जिसने अपने आस पड़ोस में देखा है कि सब्सिडी का किस प्रकार से मिसयूज हो रहा है, करप्शन हो रहा है, कोई फायदा नहीं हो रहा, और किसी परिवार को सब्सिडी मिल रही है तो उसमें जो मेल हेड है वो शराब पीकर पैसे उड़ा देता है और कोई इंप्रूवमेंट नहीं हो रही है, तो वो स्टूडेंट बोलेगा सब्सिडी नहीं देनी चाहिए। समझ रहे हो? मतलब अलग-अलग लोगों का क्या एक्सपीरियंस रहा है चीजों के बारे में, क्या बिलीफ्स हैं, उन्होंने अपने आस पड़ोस में क्या देखा है, उनकी अपनी सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस कैसी हैं, उसके बेस पे हम विभिन्न चीजों को देखते हैं। जैसे देखो अगर कोई जज है जिसकी पास्ट में ना सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस काफी खराब थी, अब उसके सामने केस आया कि स्लम को उखाड़ फेंका जाए क्योंकि स्लम जो है वो इंक्रोचमेंट करके बनी है, तो हो सकता है कि वो जज जो है वो थोड़ा कंसिडरेट व्यू दिखाए क्योंकि वो खुद उस कंडीशन से आया है, वो पास्ट में खुद स्लम में रह चुका है, तो वो चीज को ना इस प्रकार से देखेगा जैसा वो है, उसका पास्ट एक्सपीरियंस क्या है, पास्ट बिलीफ क्या है, उसके बेस पे वो जज फैसला लेगा। पॉइंट देखो ये है, हम सबको ना लगता है कि हम ना ऑब्जेक्टिव हैं डिसीजन लेने में, हमार, हमारी जो ओपिनियन है वो बिल्कुल सही है, सामने वाले की ओपिनियन खराब है। लेकिन देखो हमारी ओपिनियन को भी ना बहुत सारे फैक्टर प्रभावित करते हैं। हो सकता है कि हम ऐसा न्यूज़ चैनल देख रहे हैं जो सिर्फ एक प्रकार के व्यूज प्रेजेंट कर रहा है, हम ऐसा न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं जो सिर्फ एक टाइप के व्यूज प्रेजेंट कर रहा है। हमारी ओपिनियन इन सबसे तो बनती है, हमारी संगति कैसी है, कौन से आर्टिकल्स, कौन सी न्यूज, कौन सी वीडियोस हम देख रहे हैं। समझ गए? अब आपको बेटर ढंग से ये क्लियर होगा। डेट आज की देखो 10 जनवरी 2024 है। तीन इश्यूज डिटेल से डिस्कस करेंगे हम, बढ़िया बढ़िया आर्टिकल्स हैं। बिल्किस बानो केस से संबंधित और रेमिशन का इश्यू बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। फिर इंटरनेशनल लॉ मैटर करते हैं कि नहीं करते, खत्म कर दें इन्हें, इतने युद्ध चल रहे हैं, कोई इंपॉर्टेंस है या नहीं है इंटरनेशनल लॉज की। और तीसरे नंबर पे कल जो हमने आर्टिकल छोड़ दिया था यूरोपियन यूनियन का कार्बन बॉर्डर टैक्स CBAM, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट इशू है, उस पर यूपीएससी प्री में भी क्वेश्चन पूछ सकती है। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल, सुप्रीम कोर्ट की बिल्किस बानो केस में एक इंपॉर्टेंट जजमेंट आई।
और देखो, इसी जजमेंट के बाद रिमिशन के कंसेप्ट पे क्वेश्चंस उठते हैं। ये कंसेप्ट अब काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में आ गया है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। सबसे पहले आसान शब्दों में बिल्किस बानो केस में जो जजमेंट आया है, इसे समझ लेते हैं और रेमिशन का इशू क्यों इमर्ज होकर आया, उसके बाद वो डिस्कस करेंगे। बिल्किस बानो एक प्रेग्नेंट वुमन, इनका गैंगरेप हुआ 2002 में गुजरात दंगों के दौरान और इनके परिवार वालों को भी हत्या कर दी गई। बाद में इस केस में जो आरोपी थे उनको गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन बिल्किस बानो सुप्रीम कोर्ट पहुंची और सुप्रीम कोर्ट पहुंचकर उन्होंने बोला, मुझे गुजरात सरकार पर भरोसा नहीं है, आरोपियों के ऊपर केस ढंग से नहीं चलेगा गुजरात में, तो प्लीज आप इसे किसी दूसरे राज्य में ट्रांसफर कर दो। तो ना 2004 में सुप्रीम कोर्ट ने इस केस को ट्रांसफर कर दिया था महाराष्ट्र में। बाद में मुंबई में एक स्पेशल सीबीआई कोर्ट ने आरोपी जो थे इस केस में 11 आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई। इतना समझ गए आप? अब थोड़ा सा बेसिक जानिए, रिमिशन का क्या मतलब होता है। रिमिशन का मतलब होता है रिड्यूस्ड सेंटेंस। जैसे देखो महेश है, महेश ने ना एसबीआई बैंक को लूट लिया। एसबीआई बैंक को लूटने के आरोप में महेश को 10 साल की सजा सुनाई गई। लेकिन देखो महेश ने ना जेल में बहुत अच्छा काम किया, जो हिंदी फिल्मों में दिखाते हैं ना, दूसरी कैदियों की मदद करना, दूसरे कैदियों को पढ़ाना, बहुत बढ़िया कम्युनिटी सर्विस की, पेड़ पौधे उगाए जेल के अंदर। तो ना ये जो काम अच्छे किए ना महेश ने, इसकी वजह से महेश की सजा घटा के 8.5 इयर्स हो गई, यानी डेढ़ साल महेश की सजा माफ हो गई, क्योंकि महेश ने जेल में अच्छा काम किया। इसे ही कहते हैं रेमिशन। रेमिशन का मतलब होता है अच्छे काम के कारण सजा का कम हो जाना। अब फिर से आते हैं बिल्किस बानो केस में। देखो बिल्किस बानो केस में क्या हुआ, 11 आरोपियों को, 11 कन्विक्ट्स को वैसे तो उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, लेकिन पिछले साल 2023 में ना सुप्रीम कोर्ट में दो जजेस की एक बेंच का फैसला आया, डिसीजन आया कि वो स्टेट जहां पे क्राइम हुआ है और जहां पे अभी फिलहाल प्रिजनर्स हैं, वो स्टेट डिसाइड करेगा कि रिमिशन देना है कैदियों को या फिर नहीं देना है। तो सुप्रीम कोर्ट की इस जजमेंट के बाद में गुजरात सरकार ने इन 11 कन्विक्ट्स को अच्छे आचरण के कारण इनको रिमिशन दे दिया, यानी जेल से रिहा कर दिया। बाद में देखो ऐसी तस्वीरें आई थी मिठाई बांटते हुए की, ये देखो ये तस्वीरें वायरल हुई थी और बहुत सारे लोगों ने बोला कि गैंग रेप के जो कन्विक्ट्स हैं वो बाहर आए हैं, मिठाई बांटी जा रही है, ये तो रूल ऑफ लॉ के अगेंस्ट है, नहीं होना चाहिए था, ये तो समाज पे एक कलंक के समान है, कैसे गैंग, गैंग रेप के आरोपी अगर बाहर आते हैं तो मिठाइयां बांटी जा सकती हैं।
तो अब क्या हुआ? ये सब हो गया। गुजरात सरकार ने इन सभी कन्विक्ट्स की सजा को रिड्यूस कर दिया, रिमिशन दे दिया इनको अच्छे आचरण के नाम पर। तो ना बिल्किस बानो फिर से सुप्रीम कोर्ट में पहुँची और सुप्रीम कोर्ट में जाकर कहा कि ना आप गुजरात सरकार के फैसले को रिव्यू कीजिए, यह फैसला सही नहीं है। तो सुप्रीम कोर्ट ने ना अब जजमेंट दिया है लेटेस्ट इसी केस में। सुप्रीम कोर्ट ने ना बहुत कड़े शब्दों का इस्तेमाल किया और बोला कि सबसे पहली बात, सुप्रीम कोर्ट का जो पिछले साल का जजमेंट था ना, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने यह बोल दिया था जहाँ पे क्राइम हुआ और जहाँ पे अभी प्रिजनर्स हैं, वही स्टेट फैसला करेगा कि कैदियों को यानी प्रिजनर्स को रिमिशन देना है, उनकी सजा कम करनी है या फिर नहीं करनी है। तो लेटेस्ट सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट आया है, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है पिछले साल का जजमेंट गलत था, क्योंकि देखो पाँच जजेस की बेंच का जजमेंट आया था 2015 में। यहाँ पे देखो मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो, ये 2015 का जजमेंट था, Union of India versus Sriharan case. इस केस में ना पाँच जजेस की बेंच ने एक वर्डिक्ट दिया था, वो स्टेट जहाँ पे कोर्ट ने सजा सुनाई है, वो स्टेट जहाँ पे कोर्ट ने सजा सुनाई है, वही स्टेट गवर्नमेंट डिसाइड करेगी कि प्रिजनर्स को छोड़ना है या फिर नहीं छोड़ना है। तो बिल्किस बानो के केस में कहाँ पे सजा सुनाई गई थी आप बताइए? महाराष्ट्र में सजा सुनाई गई थी। तो महाराष्ट्र की सरकार डिसाइड करेगी कि प्रिजनर्स को छोड़ना है या फिर नहीं छोड़ना है, उनकी सजा कम करनी है या फिर नहीं करनी है। तो एक्चुअल में गुजरात सरकार ने ना महाराष्ट्र सरकार के अधिकार को हड़प लिया। पिछले साल का सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट गलत था, वो दो जजेस की बेंच ने दिया था और दो जजेस की बेंच ने ना पुराना 2015 का वर्डिक्ट कंसीडर नहीं किया, जिसमें साफ तौर पर बोला गया कि वो स्टेट जहाँ पे कन्विक्ट्स को सजा सुनाई गई वही स्टेट की सरकार जो है डिसाइड करेगी रिमिशन देना है या फिर नहीं देना है। तो उस हिसाब से देखो बिल्किस बानो केस में गुजरात सरकार का हक बनता ही नहीं था। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया है कि 11 के 11 जो कन्विक्ट्स हैं वो दो हफ्तों के अंदर अंदर फिर से जेल में आ जाएँ, सरेंडर कर लें और उनको जो रिमिशन दिया गया है हम उसे रिजेक्ट करते हैं। और महाराष्ट्र सरकार को कहा है कि आप इनके रिमिशन पर फैसला लें। चलो ये तो डिस्कस कर लिया हमने, बिल्किस बानो केस तो डिस्कस हो गया। अब बात आती है रिमिशन के कंसेप्ट की। जैसा मैंने आपको बताया, रिमिशन मतलब रिड्यूस्ड सेंटेंस्ड। अब देखो प्रिजन जो है ना वो एक स्टेट सब्जेक्ट है, तो किसको रिमिशन मिलेगा, मतलब किसकी सजा कम की जाएगी किसकी नहीं की जाएगी, इसके लिए ना अलग-अलग स्टेट गवर्नमेंट ने अलग-अलग टाइप के रूल्स बनाए हैं, क्योंकि प्रिजन जो है वो एक स्टेट सब्जेक्ट है। महाराष्ट्र सरकार के अलग रूल्स हैं किसकी सजा को कम किया जा सकता है, उत्तर प्रदेश सरकार के अलग रूल्स हैं कैसा आचरण अगर कैदी करे जेल में तो उसके बेस पे सजा कम की जा सकती है। देखो रिमिशन का जो कंसेप्ट है ना ये रिहेबिलिटेटिव जस्टिस पर आधारित है।
रिहेबिलिटेटिव जस्टिस का उद्देश्य ये होता है, अब जिसने अपराध किया है उसको जेल में इसलिए बंद किया जाए क्योंकि ना उस पर्सन में यानी कन्विक्ट में रिफॉर्म्स लाने की आवश्यकता है। तो अगर देखो जेल में रिफॉर्म आ जाते हैं, वो बंदा ठीक हो जाता है, तो मतलब उद्देश्य पूरा हुआ, तो इसलिए अब उसकी सजा को कम कर दिया जाए। रेट्रीब्यूटिव जस्टिस ये होता है जिसने जो किया वो भरेगा, अगर किसी ने गलत काम किया तो उसकी सजा उसको मिलनी चाहिए, सीधी सी बात है। समझ गए? तो रिमिशन का कंसेप्ट किस पर आधारित है? रिहेबिलिटेटिव जस्टिस, कि प्रिजनर्स में रिफॉर्म लेके आओ और रिफॉर्म आ जाते हैं तो उसकी सजा कम करो। देखो 2000 का ना सुप्रीम कोर्ट का एक verdict, Laxman Naskar versus state of West Bengal, इस केस में ना सुप्रीम कोर्ट ने कुछ गाइडलाइंस रखी थी। सुप्रीम कोर्ट ने ये गाइडलाइंस रखी थी कि विभिन्न स्टेट गवर्नमेंट्स जब कैदियों की रिमिशन को कंसीडर करें ना, जब ये कंसीडर करें कि किसी कैदी को रिमिशन देना है या फिर नहीं देना है, तो स्टेट गवर्नमेंट्स ये सब चीजें कंसीडर करें। जैसे कि अगर सजा कम की जाती है तो क्या कोई चांस है कि वो पर्सन बाहर जाके फिर से क्राइम करेगा? आप ये भी देखो जिस प्रिजनर को छोड़ना है क्या उसके पास पोटेंशियल है कि वो बाहर जाके फिर से क्राइम कर सके, मतलब उसके पास रिसोर्स है। फिर आप ये भी देखो क्या उस कन्विक्ट को थोड़ा और समय के लिए जेल में रखकर कोई पर्पज सर्व होगा या नहीं होगा। ये भी देखो आप कि जिसकी रिमिशन पोल, जिसकी रिमिशन रिक्वेस्ट को आप कंसीडर कर रहे हो उसकी सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस कैसी हैं, क्या उसका परिवार बहुत ज्यादा गरीब है या फिर नहीं है। तो ये सब चीजें आप देखो, उसके बेस पे आप डिसाइड करो कि आपको किसी प्रिजनर को रिमिशन देना है, उसकी सजा कम करनी है या फिर नहीं करनी है। अब राइटर कहते हैं देखो ये सारे जो फैक्टर्स हैं ना काफी सब्जेक्टिव हैं, मतलब कैसे पता लगेगा कि जिस प्रिजनर को छोड़ा जा रहा है उसमें पोटेंशियल है या नहीं है, कैसे पता लगेगा कि वो दोबारा क्राइम करेगा या नहीं करेगा। ये सब्जेक्टिव चीजें हैं, सब्जेक्टिव चीजें हैं, इस वजह से कई बार स्टेट गवर्नमेंट किसी कैदी को छोड़ती है ना बहुत आर्बिट्रेरी ढंग से छोड़ती है, विदाउट एप्लीकेशन ऑफ माइंड, कोई दिमाग नहीं लगाती, अपनी मर्जी के हिसाब से कैदी को छोड़ देती है। इवन कई बार ना स्टेट गवर्नमेंट कमेटी बना देती है कि कमेटी बना दी, ये कमेटी अब डिसाइड करेगी कि किस किस कैदी को रिमिशन देना है किसको नहीं देना है। इस प्रकार की कमेटीज भी ना ट्रांसपेरेंट ढंग से काम नहीं करती, बस अपने मूड पे काम कर देती हैं। किसी कैदी को अगर कोई पॉलिटिकल अप्रोच आई है तो उसको छोड़ दिया जाए, अगर मन में नहीं है आज, आज कुछ बढ़िया खाना नहीं खाया तो कैदी को नहीं छोड़ते हैं। इस प्रकार की चीजें चलती हैं। इसी वजह से देखो 2006 में ना सुप्रीम कोर्ट का एक वर्डिक्ट आया, Ipuru Sudhakar versus state of Andhra Pradesh case में। इस केस में ना सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला, अगर देखो स्टेट गवर्नमेंट ने रमिशन, कैदियों को रमिशन देने में दिमाग का इस्तेमाल नहीं किया, रेलेवेंट मटेरियल को कंसीडर नहीं किया, खराब इंटेंशन के कारण रिमिशन दिया या फिर नहीं दिया, और आर्बिट्ररी है स्टेट गवर्नमेंट का डिसीजन, मतलब प्रॉपर रूल्स एंड प्रोसीजर के हिसाब से नहीं है, तो फिर ना स्टेट गवर्नमेंट के रिमिशन संबंधित फैसले के अगेंस्ट जुडिशियल रिव्यू के लिए पिटीशन फाइल की जा सकती है। ये सुप्रीम कोर्ट ने बोला था 2006 में। भाई ये ये रीजंस हैं, अगर स्टेट गवर्नमेंट ने रिमिशन देने में ये गलतियां की हैं तो कोर्ट में फिर पिटीशन फाइल की जा सकती है स्टेट गवर्नमेंट के रिमिशन संबंधित फैसले के अगेंस्ट। लेकिन देखो दिक्कत पता क्या है, काफी बार ना स्टेट गवर्नमेंट रीजंस देती ही नहीं है कि हम क्यों कैदियों को रिमिशन दे रहे हैं या फिर नहीं दे रहे हैं, क्यों एप्लीकेशन एक्सेप्ट कर रहे हैं रिमिशन की या फिर रिजेक्ट कर रहे हैं। स्टेट गवर्नमेंट रीजन बताती नहीं, रीजन नहीं बताएगी तो पता कैसे लगेगा कि स्टेट गवर्नमेंट ने कौन से फैक्टर्स कंसिडर करके डिसीजन लिया है। अब गुजरात वाला केस देख लीजिए बिल्किस बानो का, 11 के 11 जो कन्विक्ट थे ना, सबको गुजरात सरकार ने रिमिशन दिया और रिमिशन देने में सबको सेम टू सेम कॉपी दी गई है, सारी लाइनें सेम हैं। तो मतलब देखो क्या सबका केस सेम है, क्या सभी का आचरण बिल्कुल सेम है जेल के अंदर, और बिल्कुल वर्डिंग भी सेम। इसका मतलब तो सीधे सीधे ये है ना, गुजरात सरकार ने माइंड का इस्तेमाल किया ही नहीं रिमिशन देते वक्त। लास्ट में राइटर ये कहते हैं, आज ना इंडिया में कुछ स्टेट गवर्नमेंट्स की रिमिशन संबंधित पॉलिसीज ऐसी हैं कि कुछ कैटेगरी के अपराधियों को रेमिशन दिया ही नहीं जाता। जैसे देखो महाराष्ट्र में ना अगर 12 साल से कम उम्र की बच्ची का रेप हुआ है तो उस केस में कंडीशन ये है कि आरोपी ने कम से कम 20 साल जेल में बिताए हों तभी रेमिशन कंसीडर करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे। जैसे पंजाब में एक रूल है, एंटी सिख राइट्स के आरोप में अगर किसी सजा सुनाई गई है ना तो उसका रेमिशन कंसीडर करेंगे ही नहीं। और अगर कोई ड्रग्स के केस में अपराधी है तो कम से कम 25 साल उसे जेल में बिताने होंगे तभी उसका रेमिशन कंसीडर किया जाएगा। तो राइटर ये बोलते हैं कि देखो रेमिशन किस बेस पे दिया जा रहा है वो ज़्यादा इफेक्टिव होना चाहिए, बजाय कि कुछ कैटेगरीज में अगर अपराध किया है तो रेमिशन पूरी तरह से रिजेक्ट कर दिया जाए, वो चीज़ सही नहीं है। अगर देखो रिहेबिलिटेटिव जस्टिस की बात करें, कोई जेल में जाके पूरी तरह से सुधर गया है और प्रॉपर पैरामीटर्स हैं ये जज करने के लिए कि हाँ वो पर्सन सुधरा है, तो उसे उसकी सजा कम होनी चाहिए, बेशक उसने कोई भी अपराध किया हो, ऐसा राइटर का मानना है। मतलब रेमिशन क्यों दिया जा रहा है ये हमें अच्छे से जज करना है, रेमिशन देने के पैरामीटर्स क्या हैं उस पर हमें काम करना चाहिए।
ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया रेमिशन से संबंधित। चलते हैं आगे। इसके बाद देखो नेक्स्ट आर्टिकल इंटरनेशनल लॉ से संबंधित है। इंटरनेशनल लॉ क्यों मैटर करते हैं? ये क्वेश्चन देखो इसलिए खड़ा होता है क्योंकि जहाँ एक तरफ इजराइल हमास के बीच में युद्ध चल रहा है, वहीं दूसरी तरफ यूक्रेन रशिया के बीच में युद्ध चल रहा है। तो क्या इंटरनेशनल लॉ की वजह से कुछ फर्क पड़ा है? क्या कुछ इंटरनेशनल लॉज का रेलेवेंस है कि वो इन युद्ध को रोक पाया या फिर युद्ध होने के बाद में कुछ एक्शन लिया गया हो इंटरनेशनल लॉज के अकॉर्डिंग? कुछ भी तो नहीं हुआ। तो इसी वजह से ये क्वेश्चन इमर्ज होके आता है, इंटरनेशनल लॉज की कोई रेलेवेंस है भी या नहीं है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो पहले ना हम उन पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं कि इंटरनेशनल लॉज की रेलेवेंस क्यों नहीं है। सबसे पहली बात, इन्फोर्समेंट चैलेंजेस। देखो जैसे हमारे देश के अंदर ना कानून है कि अगर ए पर्सन ने बी का मर्डर किया तो ए पर्सन को उम्र कैद होगी या फिर फांसी की सजा सुनाई जाएगी। अब देखो सजा इंश्योर करने के लिए ना प्रॉपर क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, पुलिस है, कोर्ट है, बाद में प्रिजन्स हैं, इन्फोर्समेंट होता है ना कानून का, लेकिन ना इंटरनेशनल लॉज का इन्फोर्समेंट नहीं होता। कहने को कानून है लेकिन उनको इन्फोर्स करवाने के लिए कोई नहीं है। जैसे हमारे देश में तो इन्फोर्स करवाने के लिए पुलिस है, कोर्ट है, सब लोग हैं, बट इंटरनेशनल लॉज का अगर वायलेशन होता है तो पनिशमेंट दिलवाने के लिए कोई नहीं है। तो इसलिए ये कानून नाम नाम के रह गए हैं। नेक्स्ट है सिलेक्टिव कंप्लायंस। अब देखो कुछ देश सिलेक्टिवली इंटरनेशनल लॉज को फॉलो करते हैं और जब अपने इंटरेस्ट की बारी आती है तो इंटरनेशनल लॉज को वायलेट कर देते हैं। जैसे यूएस है, यूएस ने 2003 में इराक के ऊपर अटैक कर दिया। तो ये एक एग्जाम्पल है कि यूएस जो हमेशा बात करता है रूल ऑफ लॉ का पालन करो, इंटरनेशनल लॉज का पालन करो, खुद यूएस ने 2003 में यूएन चार्टर के अगेंस्ट जाके काम किया, इंटरनेशनल लॉ को वायलेट किया। क्या यूएस के खिलाफ कोई एक्शन लिया गया? नहीं लिया गया। तो ये दूसरा पॉइंट है सिलेक्टिव कंप्लायंस। तीसरा है इन्फ्लुएंस ऑफ पावरफुल नेशंस। देखो यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल में जिनके पास में परमानेंट सीट है ना, जिनके पास में वीटो पावर है, वो अपनी वीटो पावर का मिसयूज करते हैं। यूएन में कोई रेजोल्यूशन आता है तो उसे ब्लॉक करने के लिए, जैसे इजराइल के अगेंस्ट अभी काफी रेजोल्यूशंस आए, लेकिन यूएस ने सभी रेजोल्यूशंस को ब्लॉक करवा दिया। नेक्स्ट है लैक ऑफ यूनिवर्सलिटी। इसका मतलब देखो ये है, सभी देशों ने ना सभी इंटरनेशनल लॉज को तो रेटिफाई भी नहीं किया है। जैसे यूएस ने रोम स्टैट्यूट को रेटिफाई नहीं किया है। रोम स्टैट्यूट के बाद में इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट बनी थी, तो आज के समय में कोर्ट की जो ज्यूरिडिक्शन है वो यूएस के ऊपर है या नहीं, ये एक बड़ा क्वेश्चन है, क्योंकि यूएस ने रोम स्टैट्यूट को रेटिफाई किया ही नहीं। मतलब इंटरनेशनल लॉज भी यूनिवर्सल नहीं है। अलग अलग देश अलग अलग इंटरनेशनल लॉज को नहीं मानते हैं। नेक्स्ट है इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल प्रेशर। कई बार देखो इकोनॉमिक और पॉलिटिकल इंटरेस्ट जो है लीगल प्रिंसिपल्स को ओवरशैडो कर देते हैं। एग्जाम्पल दिया जाता है रवांडन जीनोसाइड का। रवांडा में जीनोसाइड हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में, नाइनटीन नाइंटीज़ में। उस समय देखो मेजर कंट्रीज ने ना अपने इकोनॉमिक और पॉलिटिकल इंटरेस्ट का ज्यादा ख्याल रखा और इंटरनेशनल लॉज को इग्नोर कर दिया। अब आप पूछोगे सर ये इकोनॉमिक और पॉलिटिकल इंटरेस्ट क्या थे? देखो उस समय ना कोल्ड वार अभी अभी खत्म हुआ था। अभी अभी कोल्ड वार खत्म हुआ इसलिए अफ्रीका की इंपॉर्टेंस कम हो गई थी। कोल्ड वार के दौरान तो अफ्रीका की इंपॉर्टेंस काफी ज्यादा थी, लेकिन कोल्ड वार समाप्त होने के बाद में रवांडा में जो कुछ हो रहा था, गलत काम हो रहा था, उसे मेजर कंट्रीज के द्वारा बोल दिया गया कि ये अफ्रीका की प्रॉब्लम है। अफ्रीका की प्रॉब्लम है तो वहां पे जीनोसाइड हो गया और मेजर कंट्रीज कुछ नहीं कर सके। इंटरनेशनल लॉज का वायलेशन हुआ लेकिन मेजर कंट्रीज ने कुछ नहीं किया क्योंकि उनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट फेवर में नहीं थे। तो हमने ये सारे पॉइंट्स डिस्कस किए कि इंटरनेशनल लॉज का कोई फायदा नहीं है, मैटर ही नहीं करते, कोई रिलेवेंस नहीं है। लेकिन अब ना राइटर बोलते हैं देखो बेशक ये सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस किए, बेशक इन्फोर्समेंट नहीं होता इंटरनेशनल लॉज का, लेकिन इंपॉर्टेंस तो फिर भी है। कैसे? सबसे पहले वायलेशंस के लिए नेशंस को अकाउंटेबल बनाया जा सकता है, जैसे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में या फिर इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में केस फाइल करके। जैसे देखो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में केस फाइल किया गया है अभी इजराइल के अगेंस्ट साउथ अफ्रीका के द्वारा। दूसरा देखो इंटरनेशनल लॉज हैं तभी तो जो देश युद्ध करता है ना, जैसे इजराइल ने युद्ध किया, उस देश को एक्सप्लेन करना पड़ता है एटलीस्ट इंटरनेशनल लॉज के कारण कि हमने इंटरनेशनल लॉज का वायलेशन क्यों किया है। तो कम से कम एक्सप्लेन तो करना पड़ा इजराइल को कि हमने क्यों वायलेशन किया इंटरनेशनल लॉज का। अगर इंटरनेशनल लॉज होते ही नहीं तो इजराइल को कुछ एक्सप्लेन ही नहीं करना पड़ता युद्ध के लिए, भाई उन्होंने युद्ध क्यों स्टार्ट किया। Next, internationalisation through domestic laws. अब देखो डोमेस्टिक कोर्ट्स होती है ना, फॉर एग्जांपल हमारे देश में भी, वो कई बार जनता के राइट्स को एक्सपेंड करने के लिए ना इंटरनेशनल लॉज देखती हैं कि इंटरनेशनल लॉ क्या कहता है, क्या प्राइवेसी एक फंडामेंटल राइट होना चाहिए या फिर नहीं होना चाहिए। ये भी इंपॉर्टेंस है इंटरनेशनल लॉज का। नेक्स्ट, ग्लोबल कोऑपरेशन अचीव किया जा सकता है इंटरनेशनल लॉज के थ्रू, जैसे क्लाइमेट चेंज से लड़ना है, टेररिज्म से लड़ना है, तो ये सारे जो काम करने हैं ना मिल के किए जा सकते हैं विभिन्न देशों के द्वारा इंटरनेशनल लॉज एंड कन्वेंशंस के थ्रू। नेक्स्ट, Distinguishes between power and legitimate authority. International laws जो है वो देखो हमें बताता है कि विभिन्न देशों के द्वारा जो पावर का इस्तेमाल किया गया है वो लेजिटिमेट है या नहीं है, वो रूल ऑफ लॉ के अगेंस्ट है या नहीं है, ये हमें पता लगता है किससे? इंटरनेशनल लॉज से। सबसे लास्ट में यूनिवर्सल एस्पायरेशन फॉर कंप्लायंस। देखो कहीं ना कहीं प्रेशर भी आता है विभिन्न देशों के ऊपर जब वो इंटरनेशनल लॉज को वायलेट करते हैं। अब ये डिबेट का इशू हो सकता है कि कितना प्रेशर आता है जब कोई देश इंटरनेशनल लॉ को वायलेट करता है। लेकिन देखो हाँ, एक बात ये जरूर कही जा सकती है कि विभिन्न देशों में ना एक एस्पायरेशन जरूर होता है, इच्छा जरूर होती है कि हम इंटरनेशनल लॉज का पालन करें। तो ये इच्छा जो होती है ना, एस्पायरेशन जो होती है वो यूनिवर्सल होती है, सभी देशों में होती है कि वो यूँ दिखाएँ कि हमने इंटरनेशनल लॉज का पालन किया है। अब देखो कुल मिला के ये सारे पॉइंट्स जो है ना थोड़े थोड़े आइडियलिस्ट ज़्यादा लग रहे हैं। मतलब मेरे को तो नहीं लगता कि रशिया यूएस जैसे देशों में कोई इच्छा होगी दिखाने की कि हाँ मैंने पालन किया है इंटरनेशनल लॉ का, वो सिर्फ अपना फायदा देखते हैं। कौन सी चीज़ में इंटरेस्ट है, international law is nothing for them. लेकिन आर्टिकल डिस्कस किया है, यूपीएससी क्वेश्चन पूछ सकती है इंटरनेशनल लॉ के ऊपर, तो हमने दोनों पक्ष के पॉइंट्स डिस्कस कर लिए। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यूरोपियन यूनियन के कार्बन बॉर्डर टैक्स से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। यूरोपियन यूनियन का कार्बन बॉर्डर टैक्स जिसे कहा जा रहा है कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म यानी CBAM। मैं आपको एग्जाम्पल की सहायता से बताता हूं ये पूरा माजरा है क्या। मान लीजिए चार दोस्त हैं ए बी सी डी, चारों आपस में खेल रहे हैं, चारों आपस में डिसाइड करते हैं कि एक एक दिन स्नैक्स एक पर्सन लेके आएगा और उसे चारों खाएँगे। लेकिन डी क्या करता है, डी ना प्लास्टिक के बॉक्स में स्नैक्स लेके आता है। तो ना बाकी दोस्त ये बोलते हैं तुम प्लास्टिक के बॉक्स में क्यों लेके आए हो, इससे तो एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचेगा, तुम प्लास्टिक्स का इस्तेमाल क्यों कर रहे हो। तो ना बदले में ए बी सी तीनों मिलकर डी के ऊपर ना पेनल्टी लगा देते हैं, तुम प्लास्टिक का इस्तेमाल कर रहे हो इसलिए हम तुम्हारे ऊपर ये पेनल्टी लगा रहे हैं। अब समझिए यूरोपियन यूनियन का carbon border adjusted mechanism CBAM। इसमें क्या है, यूरोपियन यूनियन मान लीजिए किसी देश से कोई चीज परचेज कर रहा है, फॉर एग्जांपल इंडिया से सीमेंट परचेज कर रहा है यूरोपियन यूनियन। अब इंडिया की किसी फैक्ट्री में सीमेंट का प्रोडक्शन हुआ है, अब सीमेंट के प्रोडक्शन में पेट्रोलियम का इस्तेमाल होता है, फोसिल फ्यूल का इस्तेमाल होता है, जिससे कार्बन, जिससे कार्बन एमिट होता है एटमॉस्फेयर में।
लेकिन सीमेंट का जो फाइनल दाम है ना, उसमें ये चीज नहीं इंक्लूड की गई है कि सीमेंट के प्रोडक्शन से जो एमिशन हुआ है इससे एटमॉस्फेयर को नुकसान पहुँचा है, एनवायरनमेंट को नुकसान पहुँचा है। ये चीज सीमेंट के दाम में काउंट नहीं की गई है। अब वो सीमेंट पहुँची यूरोपियन यूनियन में इंडिया से, तो यूरोपियन यूनियन देखेगा कि सीमेंट की प्रोडक्शन में क्या एनवायरनमेंट को नुकसान हुआ है। अगर आंसर यस है तो क्या उस नुकसान को सीमेंट के दाम में इंक्लूड किया गया है? अगर आंसर नो है तो फिर यूरोपियन यूनियन अपनी तरफ से टैक्स लगा देगा जो सीमेंट को इंपोर्ट किया गया है इंडिया से, थोड़ी पेनल्टी लगा देगा क्योंकि सीमेंट के प्रोडक्शन में एमिशन हुआ था, एटमॉस्फेयर को नुकसान पहुँचा, एनवायरनमेंट को नुकसान पहुँचा, तो इसलिए अब वो सीमेंट यूरोपियन यूनियन में आ रहा है तो उस सीमेंट पे टैक्स लगाया जाएगा यूरोपियन यूनियन के द्वारा, यानी पेनल्टी लगाई जाएगी। तो ये पूरा माजरा है कार्बन बॉर्डर एडजस्टेड मैकेनिज्म कि इंपोर्ट जो किया जाएगा, अगर उससे इंपोर्शन, अगर उस प्रोडक्ट से एमिशन हुआ है और एमिशन को नहीं काउंट किया गया है प्राइस डिसाइड करते वक्त, तो फिर हम टैक्स लगाएँगे। यूरोपियन यूनियन का फायदा यह है, इससे उनको तो रेवेन्यू मिलेगा, उस रेवेन्यू की सहायता से वो ग्रीन इनिशिएटिव्स को फंड कर सकते हैं यूरोपियन यूनियन में। यूरोपियन यूनियन का यह भी कहना है, इस रूल के चलते विभिन्न देशों में ना एक जागरूकता आएगी कि ना हम ऐसे मेथड से चीजें प्रोड्यूस करते हैं जिससे एनवायरनमेंट को नुकसान ना पहुँचे। बट देखो इंडिया का यह कहना है, तुम तो बड़े चालाक हो यार, तुम खुद तो डेवलप हो गए, अब तुम्हारे पास पैसा है, तुम नई नई टेक्नोलॉजीज को अपना रहे हो जिससे एमिशन कम हो। हम तो भैया अभी डेवलप कर रहे हैं ना, हम पुराने मेथड से चीजें अभी प्रोड्यूस करते हैं, एकदम से तुम हमें ये बोलोगे कि आप ऐसे मेथड से चीजें प्रोड्यूस कीजिए जिससे एमिशन हो ही ना, हमारे लिए बस की बात नहीं है एकदम से ये, समझ गए। और एक कंसेप्ट जो होता है ना, common but differentiated responsibility, common but differentiated responsibility, CBDR, इसका मतलब ये है पास्ट में जो एमिशन हुआ है जिसकी वजह से अभी क्लाइमेट चेंज देखने को मिल रहा है, उसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? डेवलप्ड कंट्रीज, क्योंकि इन्होंने खुल के एमिशन किया पहले, अब थोड़ी जागरूकता आ गई तो ये डेवलपिंग कंट्रीज को बोल रहे हैं कि आप एमिशन खत्म कीजिए, बंद कीजिए, भैया अभी तो हमारी बारी आई है डेवलप होने की यार, अभी से तुम बोल रहे हो। तो कंसेप्ट निकल के आता है कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी, कि क्लाइमेट चेंज को एड्रेस करना ये सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बट डिफरेंशिएटेड है। डेवलप कंट्रीज की ज्यादा है, डेवलपिंग कंट्रीज की कम है, क्योंकि ज्यादा गलतियाँ ही डेवलप कंट्रीज ने की हैं।
अब इस रूल से इंडिया को नुकसान क्या होगा? इंडिया को नुकसान देखो ये होगा, हमारा एक तिहाई जो स्टील, एल्यूमिनियम, आयरन और इनका जो एक्सपोर्ट है ना, वो इन्हीं को होता है यूरोपियन यूनियन कंट्रीज को। अब ये टैक्स लगा देंगे 19.8 परसेंट से लेके बावन पॉइंट सात परसेंट, तो हमारे प्रोडक्ट्स कम कॉम्पिटिटिव हो जाएंगे वहां पे, हमारे मैन्युफैक्चरर्स को नुकसान होगा जो यूरोपियन यूनियन के देशों में ये सब चीज़ें भेज रहे थे। इस प्रकार से देखो हमने सी बी ए एम के बेसिक्स तो समझ लिए। अब देखो यूरोपियन यूनियन ना इसे इंप्लीमेंट करने जा रही है। 1 अक्टूबर 2023 से पहला फेज इंप्लीमेंट करना भी स्टार्ट कर दिया है। फिर फाइनली 1 जनवरी 2026 से सेकंड फेज का इंप्लीमेंटेशन स्टार्ट होगा सी बी ए एम का। यूरोपियन यूनियन देखो अपने तर्क दे रही है इसके बचाव में। यूरोपियन यूनियन का कहना है 2030 आते आते हम 1990 में जो हमारा एमिशन होता था ना उसका 55% कम कर देंगे। मतलब 1990 में हमारे यहाँ से ग्रीन हाउस गैसेस का जो एमिशन होता ना, होता था ना, 2030 आते आते हम वो एमिशन 55% तक कम कर देंगे। और इसके लिए हमने काफी सारे स्टेप उठाए हैं, उन्हीं में से एक है ये सी बी ए एम। दूसरा फिर यूरोपियन यूनियन का यह भी कहना है, देखो हमारी कंपनीज ना दूसरे देशों में जाके मैन्युफैक्चर कर रही थी, क्योंकि अगर हमारे देश की कंपनीज यहां पे मैन्युफैक्चर करती तो उन्हें महंगा पड़ता, क्योंकि उनके पास लिमिटेशन थी, वो ज्यादा कार्बन एमिट नहीं कर सकते मैन्युफैक्चरिंग में। अगर वो ज्यादा कार्बन एमिट करते तो उन्हें क्रेडिट परचेज करने पड़ते। इसलिए वो यूरोपियन यूनियन वाले कंट्रीज को छोड़ के दूसरे देशों में सेटल डाउन हो रही थी, जहां पे ये जो रूल्स हैं इतने सख्त नहीं है। तो इससे तो यूरोपियन यूनियन को नुकसान हो रहा था, क्योंकि यहां से कंपनी छोड़ छोड़ के जा रही थी। और एक चीज देखो यूरोपियन यूनियन का यह भी कहना है कि देखो इंडिया जैसे देशों से प्रोडक्ट आते, यहां पर बिकते, अब देखो वो प्रोडक्ट तो सस्ते होते, क्योंकि इंडिया की कंपनीज में इंडिया में मैन्युफैक्चर किया, वहां पे उन्होंने कार्बन क्रेडिट परचेज नहीं किए। लेकिन यूरोपियन यूनियन में जो चीज मैन्युफैक्चर हुई है उसके लिए कार्बन क्रेडिट परचेज किए हैं कंपनी ने, तो उनके सामान महंगा होगा और इंडिया से जो सामान इंपोर्ट हुआ है वो सस्ता होगा, तो हमारी कंपनी तो कम कॉम्पिटिटिव रह जाएंगी। ये दूसरा तर्क है यूरोपियन यूनियन का। फिर देखो राइटर एक चीज ये बोलते हैं, इस पूरे चीज को इंप्लीमेंट करने में ना जो 1 जनवरी 2026 से इंप्लीमेंट होगी, अभी तो पहले फेज में तो यूरोपियन यूनियन ने सिर्फ ये बोला है विभिन्न कंपनीज को कि आप बताइए जो भी चीज आप इंपोर्ट कर रहे हो आपने कैलकुलेट कीजिए, डॉक्यूमेंटेशन कीजिए कि उनमें कितना एमिशंस हैं। फाइनली 1 जनवरी 2026 से फिर बोला जाएगा विभिन्न कंपनीज को कि आप क्रेडिट्स का सर्टिफिकेट प्रोड्यूस कीजिए। अभी तो सिर्फ डॉक्यूमेंटेशन के लिए बोला जा रहा है कि जो प्रोडक्ट आप इंपोर्ट कर रहे हो उसके आप डॉक्यूमेंटेशन कीजिए कितना एमिशन उसमें इन्वॉल्व है।
राइटर कहते हैं, देखो इंडिया में ना कार्बन ट्रेडिंग वाला जो मैकेनिज्म है ना वो 2022 दिसंबर में आया कि विभिन्न कंपनीज़ जो ज़्यादा कार्बन प्रोड्यूस करती हैं वो फिर वो कार्बन क्रेडिट परचेज कर लें। ये काफ़ी लेट आया। 2022 के लास्ट में आया है, अभी भी इसका ढंग से इंप्लीमेंटेशन नहीं हुआ है। तो देखो दिक्कत तो आएगी, क्योंकि अभी हमारे देश में जो प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस होते हैं पता ही नहीं होता कि कितना एमिशन हुआ है कितना नहीं हुआ है, क्योंकि कार्बन क्रेडिट वाला सिस्टम अभी पूरी तरह से इंप्लीमेंटेड नहीं है हमारे देश में। फिर राइटर एक बात ये बोलते हैं, हमारे कॉमर्स मिनिस्टर पीयूष गोयल का कहना है यूरोपियन यूनियन का ये रूल तो देखो इंडियन मैन्युफैक्चरिंग के लिए डेथ नेल के समान है, मौत की घंटी के समान है, क्योंकि हम जो ये सारी चीजें एक्सपोर्ट करते हैं ना, आयरन, स्टील, एल्यूमिनियम, इसका देखो 27 परसेंट तो हमने 2022 में यूरोपियन यूनियन को एक्सपोर्ट किया, जिसकी कीमत 8.2 बिलियन डॉलर्स थी। तो कई हमारे core sectors, for example steel, बुरी तरह से प्रभावित होंगे यूरोपियन यूनियन के इस रूल की वजह से। इंडिया के पास क्या ऑप्शन है? देखो डब्ल्यूटीओ के पास इंडिया ऑलरेडी पिटीशन डाल चुका है कि यूरोपियन यूनियन का ये rule common but differentiated responsibility के अगेंस्ट है, हम इसे नहीं मानते। इसके अलावा इंडिया के पास में क्या सॉल्यूशन है? यूरोपियन यूनियन से इंडिया बात कर रहा है कि जो आप टैक्स लगा के, कार्बन इंटेंसिव प्रोडक्ट्स पे टैक्स लगा के आप जो पैसा इकट्ठा करोगे, आप बोल रहे हो कि उसे हम ग्रीन टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट करेंगे, या तो फिर आप वो इंडिया की कंपनीज से इंपोर्ट पर जो आप रेवेन्यू इकट्ठा कर रहे हो वो इंडिया में ही आप लगा दीजिए ग्रीन टेक्नोलॉजीज में। कम से कम इंडिया की कंपनी से जो पैसा वसूला जा रहा है वो वापस इंडिया में ही आ जाए ग्रीन टेक्नोलॉजीज में। एक सॉल्यूशन ये हो सकता है। लेकिन देखो इंडिया को ना बाकी देशों के साथ ना मिलकर काम करना चाहिए जो इस रूल की वजह से प्रभावित हो रहे हैं। इंडिया टॉप एट उन कंट्रीज में शामिल है जो यूरोपियन यूनियन के इस रूल की वजह से प्रभावित हो रहे हैं। तो इन सभी देशों को मिलकर काम करना चाहिए, क्योंकि और ज्यादा देश अब इसी प्रकार का मैकेनिज्म अपनाने की कोशिश करेंगे। जैसे यूके ने भी डिक्लेयर कर दिया है, हम भी अपना सीबीएम लाएँगे 2027 से पहले। तो ये देखो इंडिया के एक्सपोर्ट के लिए अच्छी चीज नहीं है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया सीबीएम से संबंधित। अब लास्ट में क्वेश्चंस देख लेते हैं। ये दो क्वेश्चंस लास्ट में आपको अटेम्प्ट करने हैं। एक तो देखो इंटरनेशनल लॉ से संबंधित और फिर दूसरा रेमिशन से संबंधित। दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको 250 वर्ड्स में देना है। P W only S dot com पे जाके आप क्वेश्चंस का आंसर दे सकते हो। अब लास्ट में आपको पीडीएफ बता देता हूं कहां से पीडीएफ मिलती है। देखो एक तो टेलीग्राम चैनल पे मिलती है, फिर से ड्राइव का लिंक मैं पोस्ट कर दूंगा टेलीग्राम चैनल पे, लेकिन वेबसाइट पे आप जाओगे ना P W only S dot com पे, वहां पे आप फ्री रिसोर्सेज पे क्लिक करोगे। फ्री रिसोर्सेज पे आपने क्लिक कर दिया, अब नीचे जाओगे, ये देखो एडिटोरियल की समरी यहां पर। अब यहां पे आपको एडिटोरियल की समरी मिलेगी, ये जनवरी की है। जनवरी पे आप क्लिक करोगे, अरे भैया अच्छा ये क्लिक कर लेना मतलब आ जाएगा यहाँ पे। और हिंदी जो है, हिंदी की अलग से है, हिंदी की एक दिन लेट होती है, कुछ लोगों ने बताया कि हिंदी की उसी दिन मिल जाए। देखो मैंने टीम से पूछा, हिंदी की उसी दिन मिलनी डिफ़िकल्ट है, क्योंकि आप ढंग से ट्रांसलेट करते हो, हिंदी में तो वक्त लगता है। जल्दबाजी में फिर उसी दिन दी जाएगी तो फिर वो क्वालिटी ख़राब हो जाएगी, फिर बच्चे शिकायत करते हैं कि सर क्वालिटी अच्छी नहीं है हिंदी के ट्रांसलेशन की। तो ये दिक्कत है हिंदी के साथ में, हिंदी का एक दिन लेट मिलता है। जैसे इंग्लिश का देखो 9 जनवरी का आ गया है, यानी हिंदी का अभी आज अपलोड होगा। तो ये तो देखो लिमिटेशन है, आगे जाके इसमें कुछ मैं करने की कोशिश करूंगा, लेकिन अभी तो प्लीज़ आपको इसमें एडोप्ट करना होगा इसी को कि एक दिन लेट मिलती है। लेकिन देखो पहले बच्चे ये बोलते थे कि सर बेशक एक दिन लेट मिल जाए, कम से कम मिले, तो उसकी शुरुआत हो चुकी है। आगे आगे देखो और भी जल्दी हो जाएगा हिंदी वालों का। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल पे भी आप डाउनलोड कर सकते हो।